नमस्कार, मैं भाषा और NewsClick की टीम के साथ हम पहुँचे हैं अलीगढ़। अलीगढ़ वह शहर जहाँ पर जहाँ का जिन्ना का भूत भाजपा के लिए अलग ढंग का ध्रुवीकरण का काम लगातार करता रहा है। अलीगढ़ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के लिए देश और दुनिया में जाना जाता रहा है। यहाँ पर जिस तरह से चुनाव हो रहे हैं, जिस तरह से मथुरा और काशी की बात हो रही है, जिस तरह से भाजपा पूरी तरह से सांप्रदायिक रंग में चुनाव को रंगना चाह रही है, इसमें हम टटोलेंगे, बात करेंगे मतदाताओं से और मतदाताओं से वोट मांगने वाले कैंडिडेट से और साथ ही साथ सिविल सोसाइटी से जुड़े उन लोगों से जिनका वोट और जिनकी पहचान बहुत मायने रखती है राजनीतिक मूड को बताने के लिए।
मैं U P S I की तैयारी कर रही हूँ। तो मैम मेनली तो सबसे बड़ा हमारा मुद्दा तो बेरोज़गारी का है। हमें रोज़गार मिले, क्यों हम इतनी तैयारी कर रहे हैं, दिनों रात हम मेहनत करते हैं, कम से कम हमें हमें चांस तो मिले। अब हम ये ओवर एज हो जाते हैं, जब तीन तीन चार चार साल बाद वैकेंसी आती है, जब तक बच्चे ओवर एज हो जाते हैं। तो मेन तो मुद्दा मैम रोज़गार का है।
बेरोजगार का मतलब होता है कि वो एक भी पैसा नहीं कमा रहा। अगर हम पढ़ रहे हैं तो छोटे बच्चों को पढ़ाएँ, रोज़गार मिलेगा, पैसे आएँगे, रोज़गार हुआ हमारा। अब रोज़गार को हम ये ऐसे मुद्दा बना दें कि सरकारी नहीं मिल रही, सरकारी नहीं मिल रही। सरकारी जॉब निकल रही हैं, लिमिट से निकल रही हैं। करीब एक लाख बच्चे पैदा होते हैं, जॉब में पचास हज़ार, तो कैसे पूर्ति हो जाएगी?
मैम सबसे बड़ा मुद्दा यही है मतलब कि बेरोज़गारी बढ़ रही है और यूपी पुलिस की ये जब से ये था कि मतलब कि एक महीने पहले आएँगी, आ गई या अब आने वाली हैं, इसमें करके मतलब टाइम बहुत खिंच गया और पाँच साल में केवल दो हज़ार अठारह में कोई यूपी पुलिस की भर्ती क्लियर हुई है। उससे उसके बाद में कोई भर्ती क्लियर नहीं हुई है।
सबसे बड़ी परेशानी एज अ मुस्लिम मुझे मुझे लगता है, मैं अपने आसपास के लोगों को देखता हूँ, मुझे लगता है सबसे बड़ी परेशानी इस टाइम लोगों के सामने इकोनॉमिक परेशानी की है, डिप्राइवेशन की है। अब उसको जो उनसे बाहर निकालेगा वो उसके सपोर्ट में जाएँगे। प्रियंका गांधी जो ये ले लाई है फोर्टी परसेंट वुमेन, कहीं ना कहीं किन चीज़ पे हो सकता है कि वो गेम चेंजर भी हो सकता है।
काफ़ी एंटी इनकम्बेंसी की भी बात है, महँगाई एक मुद्दा है, कैसे आप झेलेंगे? आप तो यहाँ के विधायक ही हैं।
देखिए, आपने भ्रमण भी किया होगा और जिस तरह का जोश यहाँ सुबह आठ बजे से आपको दिख रहा है और किसी भी क्षेत्र में चलिए आप मेरे साथ, योगी और मोदी जी के दौर में एंटी इनकम्बेंसी तो कहीं है ही नहीं। लोगों का ये ललक है, लोगों की लालसा है, any how any possibility Modi Yogi ही इस देश का भविष्य है, इस प्रदेश का भविष्य है। मेरे सौ गाँव किसानों के हैं, किसी भी गाँव में चलिए, किसी भी क्षेत्र में चलिए, किसान मेरा खुशहाल है। गरीब को जो डबल राशन मिला है उससे मैं समझता हूँ इतनी बड़ी राहत इस कोविड काल में मिली उन लोगों को। पेट भरने के लिए घर बैठे अगर पेट भर जाए हम लोगों का, गरीबों का, इससे बड़ा कल्याणकारी योजना क्या हो सकती है?
महँगाई को एक चैलेंज मानते हैं आप?
महँगाई, देखिए, महँगाई एक सतत प्रक्रिया है, कोई भी सरकार हो, महँगाई ऐसा नहीं किसी की व्यक्तिगत कोई ज़िम्मेदारी हो महँगाई की। महँगाई इन्फ्लेशन
नहीं, लेकिन पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस, ये सब तो सरकारी नियंत्रण में है।
कम भी किया है ना।
वो तो अभी किया, सब लोग बोल रहे हैं कि अभी चुनाव के समय किया।
नहीं नहीं, कम, काफ़ी काफ़ी कम किया है। देखिए मैडम, आपको लग रहा होगा, देखिए, नहीं नहीं नहीं, ये जब बिजली, आप आप ये बात नहीं, चौबीस घंटे बिजली मिल रही है इस प्रदेश को, हर गाँव को बिजली मिल रही है, हर शहर को बिजली मिल रही है।
देखिए, हम तो दिल्ली से आए हैं, बहुत पेट्रोल डीजल खर्च करके आए हैं, बहुत बजट बढ़ गया। 2017 में भी मैं आई थी, अभी भी आई हूँ।
जब डीजल पे खर्चा होता था किसानों का, जब डीजल पे खर्चा होता था उद्योगपतियों का, उस हिसाब को लगाइए ना कितना।
पाँच साल पहले जब सरकार।
ये हकीकत देखिए, ग्राउंड रिपोर्ट देखिए आप जो है।
नहीं नहीं, मैं तो दो तीन मुद्दों पे आपसे आपकी प्रतिक्रिया जी,
ये ये विपक्ष के आरोप हो सकते हैं, जनता के आरोप नहीं है। जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है, जनता योगी जी के साथ है, जनता मोदी जी के साथ है और जनता ही जिताती है।
क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी की वजह से तो इतने विधायक चेंज हुए,
देखिए कहाँ चेंज हुए हैं, कहाँ नहीं, ये तो देखिए बताए, ये ये आज की राजनीति का हो सकता है मौका परस्ती के कुछ लोगों ने चरित्र को दिखावा किया हो, लेकिन आज भी आप पश्चिम की बात क्यों नहीं कर रही जहाँ किसानों की बात होती है?
कितने लोग छोड़ के भी गए, बताइए। यहाँ यहाँ की बात नहीं, वैसे देखिए
आज क्यों तिल मिला रहे हैं ये लोग? जिस जाट राजनीति का मोहरा बनाकर ये राजनीति कर रहे थे, जिस किसान को मोहरा बनाकर राजनीति कर रहे थे ये, आज वही राजनीति उन पर भारी पड़ रही है। और आने वाला परिणाम देख लेना कि हमारे कम से कम इनके मैक्सिमम तीन प्लस होंगे तो हमारे उन जाट बेल्ट में 21 विधायक प्लस हैं हमारे आज की तारीख में।
चुनौतियाँ अनेक हैं। चूँकि ये आज शासन में है और शासन का जितना दुरुपयोग कर सकते हैं वो कर रहे हैं। सत्ताधारी दल है, नौकरशाही मैं कोई इल्ज़ाम या आरोप नहीं लगा रहा, पर मुझे ऐसा महसूस होता है कि इनके इशारों पर चल रही है।
क्या नाराज़गी वोट में तब्दील होगी?
देखिए, बिल्कुल जब विकल्प मिलता है तो नाराज़गी तब्दील होती है।
आपकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो सांप्रदायिक ध्रुवीकरण के लिए भी बहुत कुख्यात रही है। ये चुनौती आप कैसे फेस करने की आपकी रणनीति है?
देखिए, सांप्रदायिकता कोई नई चीज़ नहीं है और उसके सामने मानवता का ही संदेश दिया जा सकता है और वही मैंने दिया है। मैंने यहाँ की जनता से अगर आप पूछेंगे, मैंने हमेशा सामंजस्य बनाने की कोशिश की और जो लोग सांप्रदायिक राजनीति करते हैं उन्होंने सामंजस्य बिगाड़ने की कोशिश की। तो ये एक इम्तिहान है गांधी के संदेश का, ये एक इम्तिहान है इस देश की विरासत का, संस्कृति का, जो हमेशा से मिली जुली रही है। और मुझे पूरा विश्वास है, क्षणिक मौके ऐसे आते हैं जब जो शरारती ताकतें कहिए या विनाशकारी ताकतें कहिए, वो हावी हो जाती हैं, पर वो क्षण भंगुर होते हैं, वो बहुत स्थायी नहीं होते हैं।
जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकारें बनी हैं तब से और अन्य क्षेत्रों में भी, जैसे इस तरीके से 2014 के बाद में आसाम में, त्रिपुरा में, गोवा में, इस तरीके से इन क्षेत्रों में, तो वो उन प्रचारकों की ही मेहनत है। क्योंकि अपने यहाँ जो अभी बस वर्तमान समय में राष्ट्रीय सह कार्यवाह जो है कृष्ण गोपाल जी, वो लंबे समय तक आसाम में रहे और आसाम में उन्होंने करीब पंद्रह साल उनका आश्रम में वर्किंग रही और उसका ये प्रतिफल रहा जो जब सरकार वहाँ बनी तो लोगों ने बड़ा आश्चर्य किया कि एकदम आसाम में किस तरीके से सरकार, लेकिन वो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का जो नीचे स्तर पर जो कार्य किया गया था उसी का भी प्रतिफल था कि वहाँ हमारी सरकार बनने की स्थिति पैदा हुई।
क्या आपकी पार्टी के फेवर में चीज़ें हैं? क्योंकि अभी जो आगरा में रैली हुई उसमें मायावती जी ने निशाने पे कांग्रेस और सपा को लिया, जो रूलिंग पार्टी है बीजेपी और योगी आदित्यनाथ उनको नहीं लिया, वजह?
देखिए वो मैं ये बहन जी की बात है, वो बड़ी लीडर है, उन्होंने क्या किया ये मैं इस बारे में नो कमेंट्स। लेकिन मुझे वोट क्यों दे पब्लिक, ये आपने मुझसे पूछा है, तो मुझे पब्लिक का और अलीगढ़ के अवाम का और जनता का मैं बहुत बहुत शुक्र अदा करती हूँ कि मैंने जब भी कोई इलेक्शन लड़ा है, जब भी मैं फील्ड में आई हूँ, जब भी मैंने कोई चुनाव लड़ा है, मुझे अलीगढ़ के अवाम ने कभी इग्नोर नहीं किया है। मुझे बहुत भरपूर तादाद में वोट मिला, मैं हमेशा सेकंड नंबर पर रही हूँ। ऐसा कुछ नहीं है कि मुझे लोग वोट क्यों करें। मैं जनता की सेवा करना चाहती हूँ, खिदमत करना चाहती हूँ, जितनी प्रॉब्लम्स हैं उन्हें मैं एमएलए बनकर सॉल्व करना चाहती हूँ। देखिए जब पावर होती है तभी कुछ काम हो पाते हैं मेरे पास।
एक बहुत सीधा सवाल, अलीगढ़ की जो पूरा इलाका है ये हिंदू मुसलमान ध्रुवीकरण का इलाका है, भाजपा का इलाका है, भाजपा ने बहुत, भाजपा और RSS ने बहुत काम किया है।
जी जी।
ये जो चैलेंज है कि आपके लिए चैलेंज है और मुस्लिम वोटों के बटने का जो खतरा है इस समय, जो एक बहुत बड़े खतरे के तौर पर लोग बता रहे हैं, वो कैसा है?
देखिए ऐसा कुछ नहीं है, मैंने तो भाजपा ने की होगी हिंदू मुस्लिम की राजनीति, लोग करते होंगे, लेकिन मैंने कभी भी किसी कास्ट पर्टिकुलर की पॉलिटिक्स कभी नहीं की और ना मैं कभी फ्यूचर में करना चाहती हूँ। ये बांटने का काम और लोगों का होगा, मैंने दिलों को जोड़ने की पॉलिटिक्स की है, हमेशा दिलों में रहने की पॉलिटिक्स की है, लोगों के काम आने की पॉलिटिक्स की है। तो मैं इस बात पे बिलीव नहीं करती हूँ कि भाजपा क्या कर रही है या हिंदू मुस्लिम को बांट रही है। जो भी समझदार है, चाहे वो मेरे नॉन मुस्लिम लोग हों चाहे मुस्लिम लोग हों, जो समझदार हैं वो कभी नहीं लड़ते हैं ना कभी बंटते हैं।
मुस्लिम वोटों के बंटने की बात है, क्योंकि यहाँ से समाजवादी पार्टी के भी मुस्लिम कैंडिडेट हैं, बसपा ने भी तमाम मुस्लिम बहुल इलाकों में मुस्लिम कैंडिडेट खड़ा किया है, ओवैसी साहब भी हैं, तो इसमें जो मुसलमान वोट है बटेगा और भाजपा को फायदा होगा?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं नहीं मानती इस बात को, क्योंकि वोटर बहुत समझदार है और वो वोट वही करता है जब उसे लगता है कि बीजेपी को कौन फाइट कर रहा है। तो हमारी पार्टी का जो बेस वोट है वो हमारे साथ है हंड्रेड परसेंट और उसी के बिहाफ पे पब्लिक इंशाअल्लाह मुझे वोट करेगी।
अब महँगाई इतनी कर दी है कि एक राशन पर कितना देते हैं, तीस रुपये का, चालीस रुपये का, पचास रुपये का, और सिलेंडर पर चार सौ रुपये बढ़ गए हैं एक साथ ही। भाई चार सौ रुपये का सिलेंडर था वो पाँच सौ रुपये का सिलेंडर, नौ सौ रुपये का सिलेंडर, ये तो देखिए इस तरीके से।
आप लोग यहाँ सिलेंडर के लिए खड़े हुए हैं?
तो सिलेंडर के लिए खड़ा इतना इतनी लंबी लाइन सुबह से लगानी पड़ती है आपको?
आम लोग हैं हम तो अब ड्यूटी जाएँगे या कोई मजदूरी करने जाएँगे या पहले से ले जाएँ या दिन में आएँगे तो मजदूरी से मारे जाएँगे उससे भी। इसलिए पहले से ही आकर लाइन लगा देते हैं। समाजवादी चाहते हैं, समाजवादी आएगी इंशाअल्लाह।
लेकिन समाजवादी आती है तो कुछ बदलता है क्या ज़मीन पर?
हाँ बिल्कुल बदलता है, बहुत कुछ बदलता है। इतनी बड़ी महँगाई कहाँ थी पहले? पहले पेट्रोल और डीजल कितने सस्ते थे। डीजल था साठ रुपये लीटर, पैंसठ रुपये लीटर, पेट्रोल तो ही पंद्रह वो पचहत्तर रुपये लीटर। और आज सिलेंडर कितना महँगा हो गया। सिलेंडर साढ़े चार सौ रुपये का आ रहा था, आज नौ सौ रुपये का और नौ सौ पचास रुपये का है। बताइए, सब समाजवादी को वोट देंगे, यहाँ साइकिल भी चलेगी खाली।